Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कर्मचारी चयन आयोग मतलब कि एस एस सी ने आज उनतीस सितंबर को अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर विभिन्न आगामी भर्ती परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए हैं। ठीक है, तो आज उसने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एस एस सी ने महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए हैं। आयोग ने इसमें कोविड नाइन्टीन महामारी को लेकर गाइडलाइन को भी शामिल किया है, जिनका आगामी परीक्षाओं में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को पालन करना होगा। जो परीक्षाएं अभी होने वाली हैं जल्द, उनमें जो परीक्षार्थी हैं उनको इन इस गाइडलाइन का पालन करना होगा। और दिशा निर्देशों के अनुसार, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि दिशा निर्देशों के अनुसार उम्मीदवारों को परीक्षा केंद्र पर स्वघोषणा पत्र का प्रिंट आउट अपने साथ लाना होगा। स्वघोषणा पत्र का प्रिंट आउट, ठीक है, स्वघोषणा पत्र। अभी इसको आगे देख लेंगे कि इसमें क्या है। अभी जब इसको पूरा पढ़ेंगे तब आपको दिखा देंगे, वो उसका प्रिंट आउट लाना होगा। तो ठीक है, आगे देखते हैं, इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं, क्योंकि पूरा तो ये पी डी एफ काफ़ी बड़ी है, इसमें काफ़ी पेज हैं, तो इसमें जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनको थोड़ा सा देख लेते हैं जल्दी से। ये है अभ्यर्थियों के लिए सामान्य निर्देश। इसमें है अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे कि वे प्रवेश पत्र में दिए गए प्रवेश समय में निर्धारित समय स्लॉट के अनुसार पहुँचे, मतलब जो टाइम दिया हो उससे पहले आपको पहुँचना है वहाँ पे। ठीक है, अगला है अभ्यर्थी ध्यान दें कि किसी भी परिस्थिति में या किसी भी कारण से प्रवेश समय के बाद किसी भी अभ्यर्थी को प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर देर से आप पहुँचे तो आपको अनुमति नहीं दी जाएगी। आगे है कि आपको अपने साथ ले ले क्या क्या जाना है उसके बारे में देख लेते हैं। अभ्यर्थी, ठीक है, प्रवेश पत्र, सबसे पहले तो प्रवेश पत्र आपको ले जाना है। उसके अलावा पासपोर्ट आकार की अपनी नवीनतम रंगीन की फ़ोटो की दो प्रतियां, दो फोटोज़ ले जानी है, वो भी रंगीन। फिर है स्पष्ट फोटो वाला मूल रूप से कम से कम एक फोटो युक्त वैध पहचान प्रमाण पत्र, जिसमें फोटो होनी चाहिए। ठीक है, जैसे कि पासपोर्ट, आधार कार्ड, ई आधार का प्रिंट आउट, ड्राइविंग लाइसेंस, केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम द्वारा कर्मचारियों को जारी किया गया सेवा पहचान पत्र, विश्वविद्यालय या कॉलेज स्कूल द्वारा जारी किया गया पहचान पत्र, मतदाता पहचान पत्र, पैन कार्ड, रक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया गया भूतपूर्व सैनिक निर्मुक्ति पुस्तक, या फिर केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार द्वारा जारी कोई अन्य फोटो पहचान पत्र जिसमें फोटो होनी चाहिए। यदि फोटो पहचान पत्र पर पूर्ण, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यदि फोटो पहचान पत्र पर पूर्ण जन्मतिथि अंकित नहीं है तो उम्मीदवार को अपनी जन्मतिथि के साक्ष्य के रूप में एक अतिरिक्त मूल दस्तावेज लाना होगा जिसमें जन्मतिथि वही हो जो प्रवेश पत्र में अंकित है, जैसे C B S E, I C S E राज्य बोर्ड द्वारा जारी दसवीं कक्षा का प्रवेश पत्र, पास प्रमाण पत्र, अंक पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, श्रेणी प्रमाण पत्र, इनमें से कोई भी। ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है, यदि प्रवेश प्रमाण पत्र में उल्लिखित जन्मतिथि और जन्मतिथि के समर्थन में लाए गए फोटो पहचान पत्र प्रमाण पत्र मेल नहीं खाते हैं तो अभ्यर्थी को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके अलावा है फेस मास्क आपको जरूर ले जाना होगा। उसके अलावा हैंड सैनिटाइजर की छोटी बोतल, ठीक है, पारदर्शी पानी की बोतल, बोतल जो होनी चाहिए पानी की वो पारदर्शी होनी चाहिए, ठीक है, ट्रांसपेरेंट। प्रवेश प्रमाण पत्र के साथ दिया गया कोविड नाइन्टीन स्व घोषणा पत्र का प्रिंट आउट, ये ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्व घोषणा पत्र का प्रिंट आउट, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, ये बाकी चीज़ें आप लोग अभी देख लीजिएगा। इसकी पी डी एफ हम अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देंगे, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे आपको अपने टेलीग्राम चैनल का, ठीक है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ठीक है, अब मेन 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 चीज़ों को देख लेते हैं, बाकी आप लोग खुद ही पढ़ लीजिएगा। तो आगे क्या है, यहाँ पर है कोरो कोविड नाइन्टीन कोरोना के संबंध में अभ्यर्थियों को सलाह, इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। कर्मचारी चयन आयोग कंप्यूटर आधारित परीक्षाओं के संचालन के दौरान अभ्यर्थियों का स्वास्थ्य और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कोविड नाइन्टीन के वर्तमान परिदृश्य में भारत सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुपालन में सामाजिक दूरी के मानदंडों को लागू करेगा। परीक्षकों और परीक्षार्थियों को सुरक्षा से समझौता किए बिना परीक्षा के निष्पक्ष और पारदर्शी संचालन के लिए आयोग द्वारा उचित एहतियाती कदम उठाए गए हैं। अभ्यर्थियों को अपने हित में सामाजिक दूरी और स्वच्छता के लिए दिशा निर्देशों का पालन करना आवश्यक है। सामाजिक दूरी मानदंडों और निम्नलिखित दिशा निर्देशों का पालन न करने पर दोषी अभ्यर्थियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई हो सकती है। अभ्यर्थियों को निम्नलिखित अनुदेशों का ध्यान देना और उनका पालन करना आवश्यक है। उनमें से है, कोविड नाइन्टीन महामारी के आलोक में अभ्यर्थियों को यह सलाह दी जाती है कि वे प्रवेश द्वार पर अंतिम मिनट की भीड़ से बचने के लिए गेट बंद होने के समय से पहले परीक्षा स्थल पर पहुँचे। ठीक है, पहला तो ये हो गया। दूसरा है, परीक्षा स्थल पर पहुंचने पर अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे सामाजिक दूरी के मानदंडों का पालन करें और दो अभ्यर्थियों के बीच छः फीट की दूरी बनाए रखें। थर्ड है, अभ्यर्थी के रोल नंबर और लैब लम, लैब नंबर की मैपिंग परीक्षा स्थल के बाहर प्रदर्शित नहीं की जाएगी, लेकिन प्रवेश प्रमाण पत्र और पहचान प्रमाण पत्र के सत्यापन के बाद प्रवेश के समय अभ्यर्थियों को व्यक्तिगत रूप से प्रदान की जाएगी। इसके बाद प्रवेश द्वार पर और परीक्षा स्थल के अंदर भी हाथ स्वच्छ करने की सुविधा उपलब्ध रहेगी। सभी अभ्यर्थियों को अपने हाथों को साफ करना होगा। दस्तावेज सत्यापन डेस्क पर प्रवेश पत्र और वैध फोटो पहचान पत्र की फ्लैशिंग द्वारा अभ्यर्थियों का संपर्क रहित सत्यापन किया जाएगा, ठीक है, फ्लैशिंग द्वारा, ठीक है। इसके बाद है, अभ्यर्थियों को बॉल पेन और रफ सीट प्रदान की जाएगी। अभ्यर्थियों को सीटों पर रफ सीट और एक बॉल पेन रखा जाएगा, ठीक है। तो आपको पेन नहीं ले जाना है, रफ सीट और बॉल पेन रखा जाएगा। अभ्यर्थियों को मांगने पर अतिरिक्त रफ सीट भी प्रदान की जाएगी। अभ्यर्थियों को लैब में उपलब्ध कराए गए ड्रॉप बॉक्स में रफ सीट डालनी होगी, ठीक है। तो यही सब चीज़ें हैं। इसके आगे आप लोग वो देख लीजिए, जो स्व प्रमाण पत्र ले जाना हो वो उसका प्रारूप क्या होगा, इसमें क्या होना चाहिए।
कोविड नाइन्टीन स्व घोषणा पत्र, मैं एतद् द्वारा यह घोषणा करता हूँ कि मेरे कोरोना वायरस जांच की पुष्टि नहीं हुई है, मुझे कोविड नाइन्टीन के संभावित वाहक के रूप में नहीं पाया गया और मुझे कोविड नाइन्टीन से संबंधित कोई भी लक्षण नहीं है। अभ्यर्थी का नाम होना चाहिए, अभ्यर्थी का रोल नंबर होना चाहिए, अभ्यर्थी का नाम, परीक्षा का नाम, परीक्षा की तिथि, परीक्षा पाली, परीक्षा केंद्र का नाम और अभ्यर्थी के हस्ताक्षर होने चाहिए। ठीक है, तो ये ले जाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज की जो भी नोटिस में जो भी था, मेन मेन चीज़ें थी उसके बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। तो इसकी जो पीडीएफ है वो हम मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे इसको अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिए। इसका लिंक मैं नीचे दे दे दे, दे दूंगा वीडियो के नीचे अंत में डिस्क्रिप्शन में। और अगर आप लोग फिर भी ना अगर देख पाएँ तो सीधे टेलीग्राम चैनल पे जाके Vardhan Academy सर्च करिए और वहाँ से आपको ये मिल जाएगी। ठीक है, तो इसी के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक तथा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।